नमस्कार दोस्तों, आज इस वीडियो के अंदर एक स्पेशल क्वेश्चन मैं आप सभी लोगों के लिए लेके आया हूं जो अभी रिसेंटली कोर्ट के सामने भी आया था। आप सभी लोगों को पता होगा कानून के अंदर जो बातें लिखी हुई हैं इसके बाद जब इंटरप्रिटेशन होती है तो बहुत सारे क्वेश्चंस निकल के आते हैं, लेकिन इसकी ये सच्चाई भी है कि अगर कोई भी क्वेश्चन निकल के आता है उसका जवाब भी आपको वही कानून के अंदर मिलता है। जैसे कि आपको पता होगा हमारा protection of women from domestic violence act 2005 एक कानून जो है 2005 के अंदर इंप्लीमेंट करा गया था पार्लियामेंट के द्वारा। तो ये क्वेश्चन इसके अंदर आप ये रेज हुआ कि मान लेते हैं कोई एक लड़की की और एक लड़के की आपस में शादी हो जाती है। अब वो हस्बैंड एंड वाइफ के तौर पे अपना एक मैरिज की ड्यूटीज परफॉर्म करेंगे। अब इस सिचुएशन में यहां पर अगर कोई भी दिक्कत परेशानी महिला को आती है, वाइफ को आती है, तो वाइफ के पास एक अधिकार दिया गया है कि भाई वाइफ जो है अपने हस्बैंड के अगेंस्ट में मेंटेनेंस पाने के लिए जो भी उसको परेशानी हुई है वो डोमेस्टिक वायलेंस एक्ट 2005 की मदद लेके अंडर सेक्शन नंबर 12 की एप्लीकेशन डायरेक्टली मैजिस्ट्रेट को जो है सामने लगाई जा सकती है। लेकिन यहां पे ये तो एक सिंपल बात है, आपने बोला सर कोई स्पेशल बात, यहां पे ये सबूतों के आधार पे यहां पे सामने आया कि जो महिला है जिसने अपने हस्बैंड के खिलाफ डोमेस्टिक वायलेंस एक्ट के अंदर एप्लीकेशन लगाई है, यानी कि केस दर्ज करा है, तो वो जो हस्बैंड है वो है गे। अब आप लोग जानते होंगे यहां पर एज अ गे पर्सनैलिटी आपके पास आ, होना, तो ये कानून के अंदर भी यहां पे वैलिड तौर पे यहां पे एक आ, दर्जा दे दिया गया है। बट एक क्वेश्चन अराइज होता है कि यहां पे वाइफ जो है अपने गे हस्बैंड के ऊपर जो है क्या डोमेस्टिक वायलेंस का केस दर्ज कर सकती है, ये क्वेश्चन राइज होता है। तो यहां पे भी रिसेंटली बॉम्बे हाई कोर्ट ने पर्टिकुलर सीधे शब्दों में बोल दिया कि हां यहां पे वाइफ जो है एग्रीव्ड पर्सन के तौर पे under section number two A of DY act 2005 के अंदर यहां पे वाइफ को पूरा दर्जा मिला जाएगा। यहां पे क्या हुआ था कि जो ट्रायल कोर्ट के अंदर ऑब्वियसली मैंने कहा है कि एप्लीकेशन जो है मैजिस्ट्रेट को लगती है। अब यहां पे जो ऑर्डर पास करा गया है जो वैलिड है, एग्रीव्ड पार्टी के तौर पे वाइफ जो है केस फाइल कर सकती है अपने गे हस्बैंड के ऊपर, ये बॉम्बे हाई कोर्ट ने बोला है। तो यहां पे सर मैजिस्ट्रेट का तो दर्जा अलग होता है, वो तो डिस्ट्रिक्ट कोर्ट के अंदर अपनी सर्विसेज प्रोवाइड कराता है, और बॉम्बे हाई कोर्ट की आप बात कर रहे हो। देखिए सबसे पहले केस दर्ज हुआ था ट्रायल कोर्ट के अंदर मैजिस्ट्रेट के सामने अंडर सेक्शन नंबर 12 के अंदर, जहां पे ये मैजिस्ट्रेट के सामने सबूत के आधार पे आया था कि जो हस्बैंड है वो जो है अपनी वाइफ के साथ जो है अपनी मैरिज को सोलेमनाइज करने के लिए ड्यूटीज परफॉर्म नहीं कर रहा है, और इनकी 2012 में शादी हुई थी, 2012 के बाद में 6 महीने तक इन्होंने जो है अपनी मैरिज को सोलमनाइज तो कर लिया था, लेकिन जो ड्यूटीज परफॉर्म करने की होती है वो हस्बैंड के द्वारा परफॉर्म नहीं करी जा रही थी। अब इस सिचुएशन में वाइफ ने अपने हस्बैंड के Whatsapp चैट्स पढ़ी और हस्बैंड जो है देर रात तक घर पे आता था और एक कॉम्प्रोमाइज सिचुएशन अदर मेंस के साथ में जो है वाइफ ने हस्बैंड को अपनी पकड़ा भी था, फोटोज भी देखी थी, एक्सेट्रा एक्सेट्रा। तो इसी वजह से वाइफ को जो है बहुत ज्यादा अपनी मेंटली एक तरीके से क्रुएल्टी यहां पे नजर आई है।
और एज पर सेक्शन नंबर थ्री अगर मैं definition of the domestic violence की बात करूं तो यहां पे केवल मारपीट करना या एक्स वाई जेड जो भी क्रुएल्टी हमारी कैटेगरी में आती है वो हमारा डोमेस्टिक वायलेंस के अंदर तो आता है, लेकिन अगर आप इमोशनल, मेंटल, फिजिकल और कोई भी आपको मेंटली प्रेशर आपको दिया जा रहा है, वाइफ को दिया जा रहा है, वो सारी चीजें भी हमारे सेक्शन नंबर थ्री के अंदर डोमेस्टिक वायलेंस की कैटेगरी में आती है। जो हस्बैंड के द्वारा यहाँ पे अगर आप गे पर्सनैलिटी हो और अपनी वाइफ को जो है अपना कोई भी ऐसा मेंटली या इमोशनली या फिजिकली आप जो है टॉर्चर कर रहे हो, इस केस के अंदर जो है यहाँ पे सेक्शन नंबर थ्री के अंदर मैजिस्ट्रेट के सामने जब ये केस आया था उन्होंने इसको हाँ बोला और वाइफ जो है अंडर सेक्शन नंबर टू ए के तौर पे एग्रीड पर्सन के तौर पे डोमेस्टिक वायलेंस के अंदर इनको एग्री, एग्री करा गया। और यहाँ पे ट्रायल कोर्ट ने, मैजिस्ट्रेट की कोर्ट ने जो है पंद्रह हजार रुपए का कंपनसेशन पे करने के लिए गे हस्बैंड को बोला कि भाई आपको अपनी वाइफ को पे करना पड़ेगा क्योंकि आपने अपनी वाइफ को जो है एक मेंटली प्रेशर के तौर पर पहुंचाया है, जिसमें एडिशनल सेशन जज जो है इस केस की सुनवाई कर रहे थे, जिनका नाम था डॉक्टर ए ए गोले गोलेकर, इनका ये नाम था। और दूसरी बात यहां पे आती है, अब जो हस्बैंड था उनको हस्बैंड ने क्या करा, अपनी जो है इस ऑर्डर को चैलेंज करते हुए बॉम्बे हाई कोर्ट के अंदर अपनी एक एप्लीकेशन फाइल करी, यानी कि अपील फाइल करी। अब इस सिचुएशन में बॉम्बे हाई कोर्ट के सामने ये सारी बातें आई कि जो रिस्पोंडेंट है यानी कि जो हस्बैंड है उसने जो है यहाँ पे डोमेस्टिक वायलेंस की कैटेगरी के अंदर जो डेफिनेशन टू सेक्शन टू थ्री के अंदर बता रखी है उसमें अपराध कमिट किया है। और जो ट्रायल कोर्ट ने कंपनसेशन का पंद्रह हजार रुपए का जो जुर्माना लगाया है वो बिल्कुल सही लगाया है, क्योंकि यहाँ पे सबूतों के और हस्बैंड ने यहाँ पे लगाया था एप्लीकेशन अपने डिफेंस में हस्बैंड ने बोला कि जज साहब भाई मैंने तो कभी अपनी वाइफ को मना नहीं करा आ, अपनी मैरिज की ड्यूटीज को परफॉर्म करने के लिए, ठीक है, और फिजिकली मेंटली मैंने उसको सपोर्ट करने के लिए बहुत कोशिश करी, बल्कि मेरी वाइफ जो है हमेशा मना करती थी कि भाई उसके अभी Exams हैं, उसकी जो एग्जामिनेशंस हैं वगैरह वगैरह, तो भाई मेरी साइड से तो कोई गलती नहीं है। लेकिन यहाँ पे हस्बैंड का जब वाइफ ने अपने आर्ग्यूमेंट्स के अंदर जब अपने सबूत के तौर पे बताया कि जज साहब इन्होंने जो है फिक्टिशियस फेसबुक अकाउंट्स और यहाँ पे जो कॉम्प्रोमाइज पोजीशन के अंदर जो है फोटोज मेरे पास हैं और सेक्सटिंग के मैसेजेस अदर मेंस को जो है इन्होंने भेजे हुए हैं, उसके मेरे पास सबूत हैं, सारे के सारे सबूत यहाँ पे पेश करे गए। और यहाँ पे बॉम्बे हाई कोर्ट ने ये पाया कि यहाँ पर जो हस्बैंड के जो पॉइंट्स हैं ये बिल्कुल बेबुनियाद हैं, बिल्कुल इरेलीवेंट हैं, और यहाँ पे जो है फिजिकल रिलेशनशिप को रिफ्यूज करने की यहाँ पे जो बात आ रही है और जो मेंटली जो है यहाँ पे वाइफ को जो है प्रेशराइज करा गया है हस्बैंड के द्वारा अपने गे पर्सनैलिटी होने की वजह से, तो इस वजह से यहाँ पे हस्बैंड को जो है लाइबल ठहराया जाता है अंडर डोमेस्टिक वायलेंस एक्ट, यानी कि protection of women domestic violence act 2005 के अंदर अंडर सेक्शन नंबर टू ए के अंदर एज अ एग्रीव्ड पर्सन के तौर पे वाइफ को यहाँ पे लाइबल ठहरा, मतलब यहाँ पे जो है इनको एज अ पार्टी के तौर पे यहाँ पे एंट्री दी गई है। और जो पंद्रह हजार रुपए का कंपनसेशन जो ट्रायल कोर्ट ने, मैजिस्ट्रेट कोर्ट ने इंपोज करा था एडिशनल सेशन जज के द्वारा, वो बिल्कुल सही है। बात खत्म। तो यहाँ पे कुछ छोटा सा क्वेश्चन आता है आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से मैं बात करूं, और यहाँ पे जो है जज साहब ने टेस्टिमोनी एविडेंस के तौर पे जो फोटोग्राफ्स वाइफ के द्वारा, स्क्रीनशॉट्स वाइफ के द्वारा, हस्बैंड के न्यूड्स स्क्रीनशॉट्स वाइफ के द्वारा जो कोर्ट के अंदर पेश करे गए थे, इसी वजह से यहाँ पे लाइबल ठहराया गया। तो इस वीडियो के अंदर मैंने आपको एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से एक नई एक जानकारी देने की पूरी कोशिश करी है। ये पॉइंट आपको क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे, तो आपको ये जो मैंने वीडियो के अंदर एक एक बात जो बताई है आपको ध्यान से समझनी है। कोर्ट का जजमेंट की कॉपी जो है आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मिल जाएगी। अगर वीडियो आपको बहुत इंफॉर्मेटिव लगी है, समझ में आई है, तो आप अपना पॉइंट ऑफ व्यू जरूर बताइएगा कि आप क्या सोचते हो इस पर्टिकुलर पूरे के पूरे केस की फैक्ट्स को समझने के बाद में। और आपको अगर वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है। हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर। थैंक यू, धन्यवाद।